नमस्कार दोस्तों, cgpsc knowledge hub यानी कि clear cgpsc के इस यूट्यूब चैनल पर मैं मधु साहू आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं सुपोषित छत्तीसगढ़ के बारे में। जी हाँ, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय जो हमारा छत्तीसगढ़ है वो कौन कौन सी योजनाओं के माध्यम से पोषण स्तर को बढ़ावा दे रहा है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। SI की वैकेंसी है, सीएसईबी है, उसके अलावा एफआई आगे चल के जो पटवारी की आने वाली है, फिर नवंबर में CGPSC की भी वैकेंसी आ जाएगी। तो उसको ध्यान में रखते हुए हमने योजना का एक पार्ट उठाया है जो कि सुपोषण से संबंधित है और जो महिला एवं बाल विकास है उसमें जो महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है, पूरे इस टॉपिक पर हम चर्चा करने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, हमारे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा तक शेयर करिएगा, लोगों को भी आप जो है ये शेयर करके बताइए poshanabhiyan के बारे में। उसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे तो आगे जो भी वीडियोस आएंगी हमारे चैनल में, चाहे लाइव से आधारित हो चाहे किसी महत्वपूर्ण टॉपिक पे आधारित हो, आपको जानकारी तुरंत मिल जाएगी। तो सब्सक्राइब ज्यादा से ज्यादा करिए। आप लोग के लिए हमारे पास एक क्वेश्चन भी है, चूंकि हम सुपोषण के बारे में पढ़ रहे हैं और ये महिला बाल विकास से संबंधित है, तो आपको हमें कमेंट सेक्शन पे बताना है कि आपके छत्तीसगढ़ में यानी कि हमारे छत्तीसगढ़ में महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है। तो ये आपका आंसर कमेंट सेक्शन पे हमें दिखना चाहिए, आप जरूर इस पर पार्टिसिपेट करिए। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे सुपोषित छत्तीसगढ़ के लिए किए जाने वाले प्रयासों की ओर। तो सबसे पहले हम चलते हैं जो इस माह चल रहा है, यानी कि आज सितंबर है, सितंबर 2021, इसमें एक पोषण माह मनाया जा रहा है जो कि राष्ट्रीय स्तर पर है। तो इसे नाम दिया गया है राष्ट्रीय पोषण माह सितंबर 2021। तो चलिए देखते हैं इसके अंतर्गत क्या होने वाला है। तो छत्तीसगढ़ को हमें कुपोषण से मुक्त करना है। तो जैसे राष्ट्रीय स्तर पर एक से सितंबर जो है निर्धारित है राष्ट्रीय पोषण माह के रूप में, छत्तीसगढ़ में भी ये निर्धारित है। तो यहाँ पर भी सुपोषण माह चल रहा है। इस दौरान आपको दिखेंगे कि जागरूकता शिविर आयोजित की जाएगी, रैलियां निकाली जाएंगी, इवन एक सुपोषण रथ इनका भी निकाला गया है। मोहला से ये शुरू हुआ था छत्तीसगढ़ में, पहली बार वहीं से शुरू हुआ। अब ये सुपोषण रथ अलग अलग जगहों पर जाकर जो है अनाउंसमेंट के माध्यम से या जागरूकता शिविर के माध्यम से लोगों को पोषण संबंधी योजनाओं के बारे में, पोषण संबंधी विशेष सुविधाओं के बारे में जागरूक करने का प्रयास करेगा। तो सुपोषण रथ को ध्यान रखना है आपको। इसमें चार हफ्ते डिवाइड है, जिसमें पहले हफ्ते पोषण वाटिका का विकास होगा, यानी कि पोषण संबंधी जो आपके खाद्य सामग्रियां हैं या सब्जियां हैं जिससे आपका पोषण स्तर सुधर सकता है, उसके लिए एक पोषण वाटिका यानी कि एक तरीके से बाड़ी बोल सकते हैं, उनको विकास किया जाएगा। दूसरे सप्ताह में क्या किया जाएगा, पोषण के लिए योग और आयुष, आयुष मीन्स चिकित्सीय सुविधा का जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा।
तीसरे सप्ताह क्या करेंगे, आंगनबाड़ी के जो हितग्राही है वो पोषण किट और सामग्री का वितरण करेंगे। यानी कि आंगनबाड़ी के माध्यम से आपको दिखेगा कि पोषण किट का वहां पर जो है वितरण किया जा रहा है। चौथे सप्ताह पर जो है गंभीर कुपोषित बच्चे जो रहते हैं उनको चिन्हांकित करेंगे, उनको हम जो है पोषण स्तर को सुधार करने के लिए पौष्टिक आहार वितरण करेंगे और प्रयास करेंगे कि उनके जो पोषण स्तर है वो अच्छा हो सके और उनको जो ग्रीन है उसमें जो है श्रेणी है उसमें लाया जा सके। चलिए आगे हम देखेंगे इस अभियान के अंतर्गत तो महिला बाल विकास विभाग है जिसके अगुवाई में पूरे सभी विभाग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसके लिए एक थीम का भी निर्धारण किया गया है, कुपोषण छोड़ पोषण की ओर थामे क्षेत्रीय भोजन की डोर। तो राष्ट्रीय पोषण माह 2021 का यह थीम है। इसी के द्वारा पूरा नारे के साथ पूरे केंद्र स्तर पर बोले या राज्य स्तर पर इस पोषण माह का संचालन किया जा रहा है। इसके अलावा पोषण पखवाड़े में जिला से लेकर ग्राम तक यानी कि समस्त प्रशासनिक इकाई के द्वारा क्षेत्रीय स्तर पर भी जो नारे हैं उनके द्वारा जो है इसका प्रचार प्रसार किया जाएगा। अलग अलग थीम पर आधारित कार्यक्रम भी किए जाएंगे। याद रखिएगा, महिला एवं बाल विकास मंत्री अगर छत्तीसगढ़ की बात करेंगे तो अनिला भेड़िया जी है और अगर केंद्र की बात करेंगे तो श्रीमती स्मृति जुबिन ईरानी जी हैं। तो दोनों को याद रखिएगा, दोनों मंत्रियां हैं। तो हम एक और आपको बैच का इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। हमारे यहाँ जो है 4 अक्टूबर 2021 से एक नया बैच जो है शुरू किया जा रहा है। SI का प्री का हो या एफआई हो, पटवारी हो, VYAPAM, पीएससी सभी पर आधारित जो सेम सिलेबस होते हैं वो आपको मिलेगा ही हमारे इस जो कोर्स है उसमें। उसके अलावा जैसे एफआई में अलग से अधिनियम होते हैं वो भी हम कराने वाले हैं। तो ये पूर्णतः जो है cgpsc vyapam जो पैटर्न रहता है उस पर आधारित होगा। चूंकि vyapam में कंप्यूटर इंग्लिश एक अलग से दे देता है, मैथ्स का ज्यादा वेटेज देता है, तो हम उसी के आधार पर इस क्लास को संचालित करेंगे। आपको बहुत सारी सुविधाएं इसमें मिलेंगी। कम रेट पर जो है ये क्लासेस आप लोग को अवेलेबल होगी, जो कि 4 तारीख से शुरू होगा। 4 दिन का डेमो भी है, तो डेमो के लिए डिस्क्रिप्शन पे एक टीचमेंट का लिंक मिलेगा आपको, आप वहां से जुड़ सकते हैं डेमो के लिए। 4 अक्टूबर से डेमो शुरू हो जाएंगे। रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर भी मिलेगा, हर दिन का जो है क्लास रिकॉर्ड किया जाएगा। स्टडी मटेरियल भी टीचमेंट ऐप पर जो है हम लोग उपलब्ध करा देंगे, जिससे आपका कुछ छूट गया हो या फिर आपको नोट्स बनाना हो तो एक रेफरेंस लेकर आप वहां से नोट्स बना सकते हैं। मंथ में आपसे टेस्ट भी लिए जाएंगे, 2 से 3 टेस्ट होंगे। उसके अलावा आगे चलकर जो टेस्ट सीरीज होगा वो भी आपको इसके साथ मिलेगा। बहुत ही कम कीमत पे है, आपको इतने कम कीमत पर कहीं भी नहीं मिलेगा। ऑनलाइन क्लासेस रहेंगी, सारी चीजें गुणवत्तायुक्त रहेंगी जो आपको बड़े बड़े कोचिंग संस्थान में मिलते हैं। उसके अलावा हमारी क्लास जो है एकदम समयबद्ध रहती है, जिस समय से शुरू होना है उस समय शुरू हो जाती है, तो सभी फैसिलिटी आपको मिलेगा। मॉर्निंग बैच रहेगा 7 से 10 बजे तक, तो आप जो है अगर सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो आप जरूर इस पर जुड़िए।
और इस पर जो है ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे जो दिए गए दोनों नंबर है उस पर कॉल कर सकते हैं या मैसेज करके पूछ सकते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर आप कॉल करते हैं तो सुबह 10 बजे से 5 बजे तक ही करिएगा, क्योंकि हमारी और भी बैचेस चलती रहती है। इसके अलावा हमारी जो लाइव क्लासेस भी होती है यूट्यूब पर, वहां से आप जो है क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। अलग अलग चैनल के माध्यम से जुड़ना हो तो भी हमसे आप टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप के माध्यम से जुड़ सकते हैं। चलिए हम पोषण संबंधी योजनाओं पर आगे चलते हैं। तो छत्तीसगढ़ में कुछ योजनाएं चल रही हैं, उसको देखते हैं। पहला है मुख्यमंत्री बाल संदर्भ योजना, याद रखिएगा। दूसरा है poshanabhiyan जो भारत सरकार चलाती है, उसी पर आधारित है तीसरा मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान। चौथा है महतारी जतन योजना, पूरक पोषण आहार योजना, ये दो बार आहार लिखा गया है, याद रखिएगा आहार योजना है। किशोरी शक्ति आहार योजना जिसको सबला योजना भी कहते हैं। सातवां है आपका पोषण वाटिका कार्यक्रम, आठवां है सुपोषण चौपाल कार्यक्रम और नौवां है कौशल्या मातृत्व वंदन योजना। कौशल्या मातृत्व व जो वंदन योजना है ये बजट से शुरू हुआ था और इसके बारे में हमने एक वीडियो में योजना वाले में भी डाला हुआ है, पर आज हम चूंकि पोषण संबंधी बातें कर रहे हैं तो इसको भी हम जो है आज डिस्कस करने वाले हैं। चलिए एक एक को देखते हैं। सबसे पहले पकड़ते हैं बाल संदर्भ योजना। 2009 से स्टार्ट हुआ था ये। इसका उद्देश्य क्या है? तो जब भी हम किसी सुपोषण योजना की बात करते हैं उसका एक मेन मोटिव होता है जो भी गंभीर गंभीर रूप से जो कुपोषित बच्चे हैं, जो संकटग्रस्त बच्चे हैं, उनको कुपोषण चक्र से हमें मुक्त करना है, उनके सुपोषण को जो है बढ़ाना है और उनको जो ग्रीन श्रेणी रहती है, रेड येलो ग्रीन अलग अलग श्रेणी रहती है पोषण स्तर की, उस पर हमें लाना है। तो ये मिलेगा आपको। निजी चिकित्सा परीक्षण जो है संस्थान में तीन सौ रुपए तक जो है सीमा स्वास्थ्य की जांच की सुविधा आपको मिलेगी। हितग्राही को वर्ष भर में अधिकतम पांच सौ रुपए की दवाएं भी उपलब्ध कराई जाएगी। इसके अलावा जो उनके शिशु रोग विशेषज्ञ रहेंगे, चाहे वो निजी ही क्यों ना हो, उनको एक हजार रुपए का मानदेय भी दिया जाएगा और पांच सौ रुपए तक का यात्रा व्यय भी दिया जाएगा। इसके अलावा एक चीज ध्यान रखिएगा, ये जो जानकारी है ये वर्तमान में जो छत्तीसगढ़ का महिला बाल विकास का जो वेबसाइट है उस पर पूरा आधारित है, पर जो है आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का कहना है कि इसकी जो सीमा है, जैसे जो एक हजार रुपए देते हैं उनको तेईस सौ कर दिया गया है, जो पांच सौ दिया जा रहा था उनको एक हजार कर दिया गया है, तो इस प्रकार से बढ़ा दिया गया है। ये आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का कहना है। पर याद रखें ये जानकारी हमारे अभी वेबसाइट में जो है जितनी मिली हुई है उतना को हमने डाला हुआ है, ताकि कभी भी दावा आपत्ति करना हो तो इससे किया जा सके। चलिए हम दूसरी योजनाओं को देखते हैं जो है poshanabhiyan. तो भारत सरकार ने शुरू किया था 8 मार्च 2018 से ये poshanabhiyan। ये भी किस पर आधारित रहेगा? तो कुपोषण मुक्ति की ओर आधारित रहेगा। झुंझुनू राजस्थान का एक जिला है, वहां से ये शुरू किया गया था।
वित्तीय वर्ष 2017-18 में इसको जो है फैसला लिया गया कि आगामी तीन वर्षों तक ये चरणबद्ध रूप से सभी जिलों में जो है लागू कर दिया जाएगा। तो आपको दिखेगा पहले चरण जब था तो 12 जिले जो है छत्तीसगढ़ के शामिल थे, दूसरे चरण में 15 जिलों को शामिल किया गया, यानी कि टोटल 27 जिले। फिर आपका जीपीएम जो है नया जिला बन गया, यानी कि मान लीजिएगा आप जो है वहां पर भी ये जो योजना है वो चल रही है। इस प्रकार पूरे राज्य में poshanabhiyan जो है क्रियान्वित हो रहा है। याद क्या रखना है आपको, झुंझुनू राजस्थान, और अभी ये पूरे 28 जिलों में लागू है। इसका लक्ष्य क्या है? जीरो से छह वर्ष आयु के जो बच्चे हैं, चाहे गर्भवती महिलाएं हैं या शिशुवती महिलाएं जो बच्चों को दूध पिलाती हैं, उनमें जो कुपोषण स्तर है उसको चरणबद्ध तरीके से हमें क्या करना है, प्रति वर्ष दो प्रतिशत की कमी लाते हुए पूरे तीन वर्षों में कम से कम छह प्रतिशत की कमी लाना इसका प्रमुख लक्ष्य है। तो poshanabhiyan भारत सरकार द्वारा आठ मार्च को चलाया गया था। चलिए हम चलते हैं एक बहुत महत्वपूर्ण योजना की ओर, जो है मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान। ये बहुत ही व्यापक स्तर पर चलाई जाने वाली जो अभियान है जो छत्तीसगढ़ में चल रही है, रा, या राज्य में हो क्या रहा है कि छह वर्ष से कम उम्र के जो बच्चे हैं और जो चौदह से उनचास वर्ष आयु की महिलाएं हैं, इनमें जो है रक्ताल्पता यानी कि एनीमिया रोग जो है ज्यादा देखने को मिल रहा है। इसी दृष्टि से हमने सबसे पहले क्या किया, सुपोषित दंतेवाड़ा अभियान चालू किया। चूंकि दंतेवाड़ा एक आदिवासी क्षेत्र है और उनमें यह बीमारी जो है ज्यादा पाई जाती है, एनीमिया, तो इसको जड़ से समाप्त करने के लिए दंतेवाड़ा से शुरू किया गया 24 जून 2019 से। जैसे ही हमने देखा दंतेवाड़ा क्षेत्र में ये बहुत ही फल फूल रहा है अभियान, बहुत अच्छे से चल रहा है, तो हमने इसको देखते हुए गांधी जी की 150वीं जयंती के अवसर पर 2 अक्टूबर 2019 से तीन वर्ष के लिए पूरे जिलों में जो है इसको प्रसारित कर दिया। तो अगले तीन वर्ष तक ये चलेगा, यानी कि 19, 20, 21, 22 तक ये आपको पूरा देखने को मिलने वाला है। हितग्राहियों को इसके अंतर्गत जो है पूरक पोषण आहार दिया जाएगा। अंडा, चिक्की, लड्डू, मूंगफली, दलिया, इन सभी को जो है प्रदान किया जाएगा। ये सभी आयरन से भरपूर होते हैं, तो ये पोषण स्तर को सुधारने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण खाद्य रहते हैं। बात करें हम आगे तो इसके अतिरिक्त जो एनीमिक बच्चे और महिलाएं हैं उनको आईएफए और सिरप जो कृमिनाशक दवा रहती है, तो एल्बेंडाजोल की गोली वगैरह आपने सुना होगा। उसके अलावा कृमिनाशक जो दवाएं होती है, उसके अलावा खान पान में जो परिवर्तन के लिए जो है प-, जो परामर्श है वो दिए जाएंगे। आंगनबाड़ी के जो द्वारा हितग्राहियों को समय समय पर जो सुविधाएं हैं वो भी दी जाएंगी। घर पहुंच सेवा भी कोरोना काल में आंगनबाड़ी के द्वारा जो है हितग्राहियों को इस बार कोरोना काल के कारण दी गई है। इस अभियान के क्रियान्वयन में जो भी होने वाला व्यय है इसमें प्रतिपूर्ति जो है जिला स्तर पर उपलब्ध जो खनिज न्यास निधि होता है और सीएसआर जो मद है और जन स्वास्थ्य सहयोग, इन तीनों के माध्यम से जो भी धनराशि प्राप्त होगी उसके माध्यम से पूरा poshanabhiyan चलेगा। poshanabhiyan की बात करें तो मुख्यमंत्री सुपोषण निधि का भी गठन किया गया है। नवा जतन नवाचार योजना जो पहले चल रही थी हमारे छत्तीसगढ़ में, उसको भी उस, इस सुपोषण अभियान के अंतर्गत डालकर इसको व्यापक कर दिया गया है। तो ये पूरा पोषण स्तर को सुधारने का प्रयास जो है निरंतर चालू है। इसी दिशा में महतारी जतन योजना भी लाई गई, जिसमें महतारी यानी कि माताओं का जतन करने का योजना लाया गया। गर्भवती महिलाओं को पृथक पृथक मेन्यू में जो सजाकर दाल, रोटी, चावल, सूखी सब्जी, रसेदार सब्जी, अचार, पापड़, सलाद, यानी कि एक महिला को जितनी भी पोषण संबंधी सुविधा दी जा सके वो आंगनबाड़ी के द्वारा दी गई और इनको रोज यह भोजन जो है प्रदान किया जाता है। महिलाओं की बात करें तो घर ले जाने के लिए भी ये रेडी टू ईट भी देते हैं, तो 75 ग्राम के हिसाब से 6 दिन का यानी कि पूरे सप्ताह का 450 ग्राम का एक पैकेट दिया जाएगा रेडी टू ईट का। उसके अलावा इनको खाना भी आंगनबाड़ी पर बुलाकर खिलाया जाता है। प्रदेश में लगभग एक से इकसठ लाख महिलाएं हैं जो इस योजना से अभी लाभान्वित हो रही हैं। ये दायरा जो है धीरे-धीरे और बढ़, ज्यादा जो है बढ़ाने की आवश्यकता है। महतारियों का जतन जैसे ही होगा वैसे ही शिशुओं का भी जतन होगा। तो शिशुओं का जतन करने के लिए अब शिशु जैसे बड़े हो गए, 3 साल के हो गए, उनके बाद उनको भेजा जाता है आंगनबाड़ी। तो पूरक पा-, पोषण आहार इस कार्यक्रम को भी संचालित किया जाता है। प्रदेश में जो एकीकृत महिला बाल विकास सेवाएं हैं, जो आईसीडीएस प्रोग्राम है, उनके अंतर्गत आंगनबाड़ी केंद्र महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसके अलावा जो दाई होती है, आशा होती है, नर्स हो, एएनएम होते हैं, वो भी आंगनबाड़ी के माध्यम से इन पोषण आ-, आहार जो कार्यक्रम है उसमें जुड़े हुए होते हैं। आंगनबाड़ी केंद्र के माध्यम से पहले तो 6 माह से 3 वर्ष के आयु के जो बच्चे हैं उनके लिए भोजन जो है घर पहुंच सुविधा रहती है, यानी कि उनकी माता आकर ले जा सकती है। बात करें अगर 3 वर्ष से 6 वर्ष के बच्चे जो आंगनबाड़ी में क्या करने आते हैं, पढ़ने आते हैं, सीखने आते हैं, उनको यहीं पर जो है पूरक पोषण आहार प्रदान किया जाता है और इसमें मिलेगा नाश्ता और गर्म पका भोजन। पहले नाश्ता दिया जाता है, नाश्ता जैसे कई बार चना भीगा हुआ या फल्ली ये सब दिया जाता है और पके हुए भोजन में आपको रेडी टू ईट को भी पका के दिया जाता है। इसके अलावा दाल, चावल, रोटी, पापड़ ये सभी जो है बच्चों को दिया जाता है जिनसे उनका पोषण स्तर सुधर सके। रेडी टू ईट फूड जो है महत्वपूर्ण रहता है, सभी के लिए रहता है, ये जो बच्चे आते हैं सभी को दिया जाता है। जो स्पेशली गंभीर कुपोषित बच्चे रहते हैं उनके लिए ज्यादा मात्रा में दिया जाता है। महिला स्व सहायता समूह जो रहती हैं इनको बनाने का कार्य करती है। गेहूं, चना, सोयाबीन, अलग-अलग प्रकार के जो है 5 से 6 प्रकार के ऐसे जो अनाज हैं जो पोषण स्तर को सुधार सकते हैं, उनको मिलाकर इस रेडी टू ईट फूड का निर्माण किया जाता है। महिला स्व सहायता समूह इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं।
बात करें किशोरी शक्ति योजना, यानी कि किशोरियों के लिए क्या प्रयास है पोषण स्तर के लिए, तो आप समझ सकते हैं कि किशोरियों को भी जरूरत महसूस होती है। जैसे ही उनका मासिक धर्म शुरू होता है उनको पोषण की आवश्यकता बढ़ जाती है। तो किशोरियों के लिए भी एक योजना शुरू है, सबला योजना, जो कि पूरक पोषण आहार कार्यक्रम में सम, जो सम्मिलित है। इसमें योजना के अंतर्गत जो 11 से 14 वर्ष की जो आयु की शाला त्यागी, यानी कि जो शाला नहीं जाती ऐसी किशोरी बालिकाएं, और 14 से 18 आयु वर्ग की जो कि स्कूल जाती हैं ऐसी किशोरी जो बालिकाएं हैं उनको पांच रुपए के मान से पूरक पोषण आहार भी प्रदान किया जाएगा, जिनसे उनमें जो शारीरिक जो हार्मोनल चेंजेस है वो अच्छे से हो सके और उनका जो विकास है वो बहुत अच्छे से हो सके। तो इस प्रकार के पोषण आहार कार्यक्रम में भविष्य में उनके जो शरीर है उनको एक अच्छा पोषण स्तर प्राप्त हो सके, इसका प्रयास किया जाता है। इस कार्यक्रम में व्यय 50-50 का है, यानी कि 50% केंद्र सरकार देता है और 50% राज्य सरकार देता है। तो ये केंद्र राज्य पोषित योजना है। सबला योजना, योजना की बात करें तो अब तो लगभग ये पूरा जो है लागू हो चुका है सभी जिलों में, पर रायपुर, बस्तर, रायगढ़, राजनांदगांव, गरियाबंद, बलौदाबाजार, कोंडागांव, सूरजपुर, बलरामपुर, सरगुजा ऐसे जिले जहां पर पोषण स्तर को सुधारना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जहां पोषण स्तर कम मात्रा में है, वहां पर ज्यादातर इसको जो है शामिल किया गया है। अब जो है सभी जिलों में यह कार्यक्रम आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए आगे हम बात करें पोषण वाटिकाओं की, तो कुपोषण से मुक्ति के लिए पोषण वाटिका यानी कि जहां पर सब्जी आपको लगा सकते हो वो आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से बनाई जाएगी। इसमें क्या किया जाएगा, परिसर पर लाल भाजी, पालक भाजी, उसके अलावा जो भी मुनगा है, सहजन है, ऐसी साग सब्जियां जिससे पोषण स्तर सुधरे और आयरन की मात्रा ज्यादा मिल सके, या फल है, इन सभी को उत्पादित किया जाएगा। एक प्रकार से मिनी बाड़ी आप बोल सकते हैं। उत्पादित जो पौष्टिक साग सब्जियां हैं इनको जो है आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिकाओं के माध्यम से हितग्राही बच्चों और महिलाओं को जो है पहुंचाया जाएगा। इसके माध्यम से उनके पोषण स्तर की बढ़ोतरी का पूरा प्रयास किया जाएगा। आगे हम बात करें तो सुपोषण चौपाल भी आयोजित किया जाता है। ये क्यों आयोजित किया जाता है? कुपोषण संबंधी जागरूकता देने के लिए, ये भी ध्यान रखेंगे आप। इसमें किया क्या जाता है, प्रत्येक आंगनबाड़ी केंद्र में जो गर्भवती महिलाएं हैं उनका गोद भराई किया जाएगा। छह माह से ऊपर हो गए बच्चे हैं तो अन्नप्राशन कराया जाएगा, यानी अब उनको अन्नप्राशन के माध्यम से रेडी टू ईट खिलाने की प्रक्रिया जो है शुरू हो जाती है। आंगनबाड़ी केंद्र के जो तीन से छह साल के बच्चे हैं उनको बाल भोज कराया जाता है। इसमें उनको जो है पोषण संबंधी जागरूकता फैलाई जाती है। इसमें जो व्यंजन बनाए जाते हैं लगभग वो रेडी टू ईट से संबंधित रहते हैं, या जो आयरन की मात्रा से भरपूर, जैसे सोया बड़ी हो गया, चना हो गया, फल्ली, गुड़, इन सभी का प्रयोग इसमें किया जाता है। कार्यक्रम में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएं, सहायिकाएं, मितानिन, स्व सहायता समूह, किशोरी बालिका सभी की सहभागिता बहुत महत्वपूर्ण होती है। सभी को सुपोषण संबंधी जो बातें हैं वो बताई जाती हैं। अंतिम रूप से एक योजना की बात करते हैं जो है छत्तीसगढ़ की कौशल्या मातृत्व योजना। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल इनको लेके आए थे, वो वित्त मंत्री भी हैं, तो बजट में उन्होंने प्रस्तुत किया माता और उनकी बालिकाओं को अच्छी जिंदगी प्रदान करने के लिए इस योजना को लेके आए। इस योजना को नाम कौशल्या मातृत्व योजना इसलिए लिया गया क्योंकि कौशल्या जी यही जो है जन्मी है, यही पली बढ़ी है, उनका मंदिर भी मिलेगा आपको यहाँ पर। तो ये कौशल्या जी और राम के जो प्रेम थे वैसे ही वात्सल्यता को दर्शाता हुआ योजना को लेके आए। इसके माध्यम से अगर कोई नवजात शिशु की माता है जो दूसरी बार आपकी बालिका को जन्म देती है तो पांच हजार रुपए की एकमुश्त राशि उनको डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से दी जाएगी। इसमें लाने का मुख्य उद्देश्य था कि माता घर पर रहकर ही अपना ख्याल रखे और बच्चे का ख्याल रखे ताकि उनको बाहर भरण पोषण के लिए भटकना ना पड़े। तो ये कुछ योजनाएं थी जो महिला एवं बाल विकास से पोषण संबंधी है और ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। यहाँ से क्वेश्चन उठना भी स्वाभाविक है। तो आप इसको अगर देख रहे होंगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। चलिए आज के लिए हम विदा लेते हैं।